Science bulletin. E commerce company Etsy ने की 225 कर्मचारियों की छंटनी। सीएनबीसी की रिपोर्ट के अनुसार छुट्टियों के मौसम में इट्सी में लगभग 225 कर्मचारी अपनी नौकरियाँ खो देंगे। इससे इसके मुख्य बाजार में कर्मचारियों की संख्या लगभग 1770 रह जाएगी। इट्सी के सीईओ जोश सिल्वरमैन ने एक ईमेल में कर्मचारियों को बताया, हम एक बहुत ही चुनौतीपूर्ण मैक्रो और प्रतिस्पर्धी माहौल में काम कर रहे हैं और सकल व्यापारिक बिक्री 2021 से अनिवार्य रूप से स्थिर बनी हुई है। उन्होंने कहा, इसका मतलब है कि हम अपने विक्रेताओं को अधिक बिक्री नहीं ला रहे हैं, जो कि उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है जो हम कर सकते हैं। बिहार ठंड के मौसम में फॉग सेफ डिवाइस से युक्त होंगी पूर्व मध्य रेलवे की सभी ट्रेनें। ट्रेनों के सुचारू परिचालन के लिए पूर्व मध्य रेल के शत प्रतिशत मेल, एक्सप्रेस एवं पैसेंजर ट्रेनों के लोको पायलटों के लिए फॉग सेफ डिवाइस का प्रावधान किया गया है। फॉग सेफ डिवाइस जीपीएस आधारित एक उपकरण है, जो लोको पायलट को आगे आने वाली सिग्नल की चेतावनी देता है, जिससे लोको पायलट ट्रेन की स्पीड नियंत्रित करते हैं। उन्होंने बताया कि इसके अतिरिक्त फॉग मैन भी तैनात किए जा रहे हैं, जो कोहरे के दौरान रेल लाइन पर सिग्नल की स्थिति की निगरानी करेंगे। रेल फ्रैक्चर से बचाव एवं समय पर इसकी पहचान के लिए उच्चाधिकारियों की निगरानी में रेलकर्मियों द्वारा निरंतर पेट्रोलिंग की जा रही है। फॉक्सकॉन को एप्पल इंडिया प्लांट में एक अरब डॉलर और निवेश करने की मंजूरी मिली, रिपोर्ट। ब्लूमबर्ग ने सूत्रों का हवाला देते हुए बताया कि फॉक्सकॉन का इरादा बेंगलुरु हवाई अड्डे के करीब 300 एकड़ की साइट के लिए पहले निर्धारित 1.6 बिलियन डॉलर के अलावा स्वीकृत राशि खर्च करने का है। नई राशि संभवतः आईफोन सहित एप्पल उपकरणों के लिए अतिरिक्त क्षमता को नियंत्रित करेगी। खर्च की हालिया मंजूरी के साथ ताइवानी फर्म ने साइट के लिए लगभग 2.7 बिलियन डॉलर आवंटित किए। एप्पल के प्रमुख विनिर्माण भागीदार फॉक्सकॉन ने फैक्ट्री के लिए अपना बजट बढ़ाया है। इसकी शुरुआत 2023 की शुरुआत में कॉम्प्लेक्स में केवल 700 मिलियन डॉलर का निवेश करने के इरादे से हुई थी, जो कर्नाटक में स्थित है। 4 जनवरी को भारतीय बाजार में आएगा पावर पैक्ड रेडमी नोट 13 5G।
शाओमी इंडिया ने एक्स पर पोस्ट किया, रेडमी नोट 13 5G series 4 जनवरी 2024 को अपना भव्य प्रवेश कर रही है। पहले जैसी पावर देखने के लिए तैयार रहें। हम गेम को फिर से परिभाषित करेंगे। सितंबर में कंपनी ने चीन में रेडमी नोट 13 सीरीज की शुरुआत की थी। लाइनअप में Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13 Pro Plus शामिल है। स्मार्टफोन के भारतीय वेरिएंट में भी समान स्पेसिफिकेशन होने की उम्मीद है। बीएनटी की खास पेशकश।